हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे aate aur besan ke modak. इसको हम गणेश चतुर्थी भोग के लिए बना रहे हैं। यह इजी रेसिपी घर में उपलब्ध सामान से फटाफट बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं modak बनाना। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप आटा। ये नॉर्मल आटा है जो हम रोटी बनाने के लिए यूज करते हैं। साथ में लिया है हाफ कप बेसन। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। इसको बनाने के लिए कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। अब इसमें सबसे पहले हम डालेंगे आटा। कढ़ाई में मैंने आटे को डाल दिया है। इसी में साथ में मैं मिलाऊंगी बेसन। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे हम लगातार चलाते हुए सेकेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है। अगर हम इसकी फ्लेम तेज करेंगे तो ये नीचे से जलेगा और फिर जले की स्मेल आती है। अभी मैंने इसमें घी या तेल कुछ भी नहीं डाला है। अभी हम इसको सिर्फ ऐसे ही भुन रहे हैं। इसको भुनते हुए लगभग चार से पांच मिनट हो गए हैं। इसका कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज हो गया है, लेकिन अभी ये अच्छे से नहीं भुना है। इसको हम बहुत ही अच्छे से भुनेंगे जब तक ये थोड़े से ब्राउनिश ना हो जाए और इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए। ये आटा और बेसन अच्छे से भुन गए हैं। इसका कलर भी बहुत अच्छे से चेंज हो गया है। इसको भुनने में मुझे बारह से तेरह मिनट का समय लगा है। अगर भुनते समय आपको लगता है कि नीचे से जलने लगा है तो आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए, या आप चाहें तो कुछ सेकंड के लिए गैस बंद भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी घी। घी डाल के हमें इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे कुछ देर के लिए और भुनना है। इस तरह से लगातार चलाते हुए घी, आटे और बेसन को हम अच्छे से भुनेंगे। घी डालने के बाद लगभग दो मिनट तक मैंने इसको और भुना है। अब मैं इसमें डालूंगी वन फोर्थ कप नारियल का बूरा। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे इसी के साथ और थोड़ा सा इसको भी हम भुनेंगे। ये देखिए सभी बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसको ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। जब तक ये मिक्स ठंडा होता है, काजू और बादाम को हम दरदरा पीस लेते हैं। ये ठंडा हो गया है। हमें इसे उतना ही ठंडा करना है कि हम इसे टच कर सके। अब मैं इसमें मिलाऊंगी तीन चौथाई कप पाउडर्ड शुगर। अगर आपके पास पाउडर्ड शुगर नहीं है तो आप नॉर्मल शुगर को मिक्सी में चलाकर उसको बारीक पीस लीजिए। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये देखिए, सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी काजू और बादाम, जिसको मैंने दरदरा पीस लिया है। और साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। आप ड्राई फ्रूट अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी डाल सकते हैं। इन सभी को हम मिक्स करेंगे और अब इसको मैं एक बॉल में निकाल लूंगी। मिक्स को मैंने बॉल में निकाल लिया है। इसको बनाने में आधा कप जितना घी हमारा लगा है। modak बनाने के लिए मैं इस तरह के सांचे का यूज कर रही हूँ। ये बाजार में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। अब हम इसको अच्छे से पैक करेंगे और एक स्पून की सहायता से इसमें अच्छे से इसको फिल कर देंगे। इसको हमें इस तरह से दबा दबा के बहुत ही अच्छे से भरना है। ये देखिए, इसको मैंने बहुत ही अच्छे से दबाकर पूरी तरह से भर दिया है। अब हम इसको खोल लेते हैं। इस तरह से धीरे धीरे हम इसको खोलेंगे और इसको अनमोल्ड करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा इसमें शेप आया है। अब इसको हम प्लेट में रख देंगे और इसी तरह से बाकी सभी modak भी हम बना के तैयार करेंगे। ये देखिए, सभी modak बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए, देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.